नाले में मिली लाश की अंसुलजी गुत्ती को 72 घंटेव में पुलिस ने सुलजाया, पुलिस ने कहा कि रिक्षा चालक की उसी के मालिक ने की हत्या ये फेस्टिवल सीजन में कोहिनूर इलेक्ट्रोनिक्स ने लाया है अब तक की सबसे बेस्ट इर और धेर सारे एशॉड फ्री गेम्स कोहिनूर इलेक्ट्रोनिक्स को मुम्रा में पिछले 11 सालों से एक प्रिमेंडस रिस्पॉंस मिला है कोहिनूर Electronics में आपको सारे Electronics आइटम्स एक ही छत के नीचे मिलेगे फिर चाहे वो टीवी हो, प्रीच हो, वाशिंग मशिन, एर कंडिशन, माइक्रोवेब या फिर मुबाइल पोर्स कोहिनूर Electronics पर सब मिलेगा और हाँ कोहिनूर Electronics में Finance भी अवैलेबल है जीरो परसंट डाउन पेमेंट पर आप अपने कोई भी मन चाहे Electronics आइटम्स ले सकते हो पहतरीन ओफर्स एंड प्री गिप सिर्फ और सिर्फ आपको कोहिनूर Electronics में ही मिलेगा तो एक बर ज़रूर स्टोर विजिट करें कोहिनूर Electronics और नशेमन पॉलेनी नियर बशीर मेहंदी वाला मुंबे टीवी हर ख़बर सच के साथ मैं वह अफजल शेक और आप देख रहे हैं मुंबे टीवी वसई विरार क्राइम ब्रांच यूनिट दो ने अनसुल जी नाली में पड़ी हुई लाश की गुत्ती को सुल जाया और ये पूरा मामला इस परकार बताया कि 22 नविंबर की दिन महामार का बफाने ओवर ब्रीज यहां पर एक शव जो है मैदान के पास मिला है नाली में पड़ा हुआ और इसी नाली में पड़े हुए शव को पुलिस ने जो है जेजय अस्पताल में पोस्टमाटम के लिए भेजा पोस्टमाटम रिपोर्ट में की गई है जिसके बाद पुलिस ने हत्या का मामला दर्च करते हुए इस पूरे मामले को गंबिरता से लेते हुए अपराच शाका यूनिट दो को दी और यूनिट दो ने तीन टीम का गठन करते हुए अब इस लाश की शिनाक करना शुरू किया लाश की शिनाक में पुलिस ने मदद के लिए तमाम प्रियासे किये जिसमें पुलिस को पता चला कि आठ नवेंबर को दिन लवेश नामक व्यक्ति जो है मिसिंग है और इस आठ नवेंबर को रहमेश माली की लापता की जानकारी जैसे ही मिली तो परीजनों के लेकर आ कर के जब मिरितक की पैचान की है पूलिस उनकी तलाश शुरू कर देती जिसके बाद पूलिस को पता चलता है कि picked जो इसमें चश्मदीत है वह उसको भरोसद ईपार पूलिस पूच्त जोए कि क्या मामला है जिसमें कांच फुटने के कारण वो विवाद चुरू हुआ ये विवाद इसकदर बड़ा कि लवेश की हत्या रिक्षा मालिक नहीं कर दी और हत्या कर जो है लाश को नाली में फेक दिया जिसके बाद पुलिस ने एक आरोपी को गिरफतार कर लिया है और पुलिस ने भी कहा है धर जिसके बाद बाद इसे लेखा उपिस को हैए लोगा कि अपर जब है जा करदा है पुलिस है जा कांज आरा है आरा है इसाई बाद ये खुलिस आरा है। जो बामन पाड़ा है वहां पर एक बॉड़ी मिली थी कुछ लोग लगू शंका के लिए गए थे तो उनको वह बॉड़ी दिखी थी वह बॉड़ी पुरी तरह से शड़ गई थी लेकिन जब नायगाव पुलीस ने उसको पोस्ट मार्टम के लिए भेजा तो पोस्ट मार्टम में ऐसा निश्मन हो गया कि वह बॉड़ी उसके उप वाकि यह जो महत है उसके बारे में कुछ भी पता नहीं था लेकिन हमारी टीम ने परीमंडर 2 की टीम ने यहां से जो बॉड़ी मिली थी उसके जो उसके उपर जो कपड़े थे या कुछ चीजे थी उनका सब फोटोस अच्छी तरह से निकाल के वह उसके फॉर्मडर्स तय किम्स तयार करके उनको वोाडी कोफ़े इडेंटइंटिफाइ किया कि वो किसकी बॉर्य है तो लवेश रमेश मारी करके 30 साल का लड़का उसकी बॉड़ी थी तो बॉडी нिश्पन न करने के बाद में हमारी टीम ने बाद में उसको जो मयत हुआ है उसके जो दोस्त है उनको ढूंडा तो कुछ सक्षिदार भी मिले प्रत्यक्षिदर से सक्षिदार जिसने हमें पता किया बता दिया कि यह लोगों का जगड़ा हुआ था रिक्षा की काच फूटने के वज़े से जो एक आरप है उसकी जो रिक्षा थी उसकी क हमने पता किया है लेकिन अकहाई वर्ट रखाता लगाया था इसकी वज़े से उसने उन्होंने उनको मारा वह मारने के बाद में उसका जो बॉड़ी था और जंगर में फ्लिया था इनका पहले से कुछ भी जगड़ा नहीं था नशा करने के बाद में मैयत में रिक्षा चल है लेकिन अभी और पता करने की जरूरत है इन्होंने पहले भी कुछ आईसे क्राइम किये हैं अभी तो एक आरोपी गिरपतार है एक वीदी संगर सिद्वालक है और और एक आरोपी है उसके बारे में हमें पता चला है उसको भी हम लोग आज आरिश्ट करेंगे तो यह मेनत क बभी है इसमें यह जो है मेनत इसकी वज़े से इनोंने तीम बना के लग लग पाड़ों पे यह जो कॉंप्लेट से वो दिये थे और उसके उपर यह बाडि非常 ये पईचाण हुए की बाडिने और हम हैतने जो दागा पैना हुआ था उसके पर कि दागा पेंते हैं उसके सब्सक्राइब करने के बाद में तुरन दो तीन घंटे में हमने आरो भीवी पकड़ लिये थे सिसी टीवी वहां पर कोई सिसी टीवी की मदद नहीं विली यह सिर्फ हमारे लोगों ने मेहनत करके कॉंप्रेट्स बाठके यह डिटेट किया है अरुपी की विरबतारी वहीं से हुई है जहां रहता है वह नाइगाउ से थैंक यू सर्फ है इसी तमाँ अपडेट्स से जुड़े रेने के लिए सब्सक्राबरे मुंबेटी मैं अफजल से फिर आजिन हूँ एक ने उसके साथ